ठीक है, तो हमारा अगला टॉपिक है Voulantry Health Agencies. क्लास शुरू करने से पहले मैं आपको बता दूं, कुछ भी लिखने की ज़रूरत नहीं है। क्लास के नोट्स आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दिए जाएंगे, वहां से आप डायरेक्ट डाउनलोड कर सकते हैं। तो शुरू करते हैं हमारे health care of the community वाले चैप्टर का अगला topic, that is voluntary health agencies. Voluntary health agencies जो होती हैं ना, ये एनजीओज होती हैं, नॉन गवर्नमेंट ऑर्गेनाइजेशंस भी होती हैं, कई कई गवर्नमेंट के साथ मिलकर काम भी करती हैं। इनका काम भी मुख्यतः हमारे हेल्थ केयर से रिलेटेड सर्विसेज देना ही होता है। हमको इनके एटलीस्ट नाम पता होने चाहिए, लोगोज अगर हो सके तो लोगोज भी याद रखिए, और थोड़ा बहुत इनके बारे में जानकारी। तो कुछ नाम जैसे कि टीबीए, टीबीए के नाम से जो चलता है, that is tuberculosis association of India जो होता है, वो उसका लोगो ऐसे याद रखिएगा, दो टी वाला आपको लोगो मिल जाएगा, टीबी एसोसिएशन ऑफ इंडिया वाला। मुख्यतः इनका काम क्या होता है, कैंपेन्स चलाना टीबी के लिए, जिससे कि फंड रेज कर सकें। उसके अलावा डॉक्टर्स की ट्रेनिंग करना टीबी से रिलेटेड काम करने के लिए, और सोशल वर्कर्स की भी ट्रेनिंग कराना टीबी से रिलेटेड काम करने के लिए, और उसके अलावा हेल्थ एजुकेशन देना लोगों को ट्यूबरक्लोसिस के डायलेमा से बचने के लिए। तो टीबी एसोसिएशन ऑफ इंडिया में एटलीस्ट इतनी चीज़ें आपको पता होना चाहिए, और एटलीस्ट लोगों के बारे में तो आपको जानकारी होनी चाहिए इसके। उसके बाद हिंदू कुष्ठ निवारण संघ जो है, कुष्ठ का मतलब लेप्रेसी वाली डिजीज़ जो होती थी, तो बट ऑब्वियसली फाइनेंशियल असिस्टेंस हमको प्रोवाइड करते हैं ये लेप्रेसी रिलेटेड होम्स के लिए, और हिंदू कुष्ठ निवारण संघ का आपको ये लोगो भी पता होना चाहिए। <clears throat> उसके अलावा family planning association of India होता है, तो भाई फैमिली प्लानिंग क्लिनिक्स रन करते हैं ये फैमिली प्लानिंग क्लिनिक्स। उसके अलावा डॉक्टर्स की, डॉक्टर्स और सोशल वर्कर्स की ट्रेनिंग करते हैं related to family planning services के लिए। उसके अलावा Indian council for child welfare भी होते हैं, तो भाई ये सर्विसेज देते हैं जिससे कि बच्चों को पूरी अपॉर्चुनिटीज़ और फैसिलिटीज़ मिल सकें और उनकी फिजिकल, मेंटल, मोरल, स्पिरिचुअल और सोशल डेवलपमेंट अच्छे से हो सके। उसके लिए Indian council of child welfare काम करता है। और भी कई हमारे पास Voulantry Health Agencies हैं, जैसे कि ऑल इंडिया वुमेन कॉन्फ्रेंस है, ये उसका लोगो होता है, आपको दिख रही हैं, लेडीज़ दिख रही हैं, ऑल इंडिया वुमेन कॉन्फ्रेंस। तो ये एमसीएच क्लिनिक्स चलाते हैं, अडल्ट एजुकेशन सेंटर्स चलाते हैं, फैमिली प्लानिंग क्लिनिक्स क्लिनिक्स चलाते हैं, ये सभी वुमेन से रिलेटेड सर्विसेज प्रोवाइड करते हैं। उसके अलावा आपके पास all India blind relief society होती हैं, ये आई रिलीफ कैंप्स चलाते हैं। उनके अलावा इंटरनेशनल एजेंसीज होती हैं, जैसे कि आपने पढ़ा ही होगा, Rockefeller foundation, Ford foundation, Care foundation, Rockefeller और फोर्ड फाउंडेशन इन दोनों के बारे में हम इंटरनेशनल हेल्थ वाला जो चैप्टर है उसमें अच्छे से पढ़ेंगे, ये इंटरनेशनल हेल्थ एजेंसीज के बारे में एटलीस्ट इनके लोगो तो आपको पता होना चाहिए। फिर इंडियन रेड क्रॉस सोसाइटी होती है, उसका लोगो भी आपके सामने है, मेडिकल सप्लाईज, रिलीफ वर्क्स, ये सब भी हम इंटरनेशनल हेल्थ वाले चैप्टर में अच्छे से पढ़ेंगे। तो एटलीस्ट इनके नाम क्या करते हैं और इनके लोगोस तो आपको पता होना चाहिए। अगर मैं बात करूं सवाल की, तो ना थ्योरी एग्जाम में आपको वेरी शॉर्ट नोट में इन्यूमरेट करके आ जाता है कि इन्यूमरेट करो Voulantry Health Agencies को। उसके अलावा ना स्पॉट्स, स्पॉट्स अगर टफ देना होगा ना तो इनसे रिलेटेड कोई लोगो आपको स्पॉट्स में हम दे देंगे, तो आपको एटलीस्ट पहचानना आना चाहिए स्पॉट्स में ये सारी चीज़ें। तो अगर मैं स्पॉट्स या इनकी बात करूं तो ना एक जगह कंफ्यूजन होता है, वो होता है इसमें ये काय का स्पॉट है। ये तो भाई आपको पता है कि इंडियन रेड क्रॉस सोसाइटी है, लाल रंग का प्लस। अब यही लाल रंग का प्लस अगर आप सफ़ेद कर दें और उसके बीच में एक छोटी सी लाल रंग की बिंदी दे देना, तो ये हो जाएगा आपका सुरक्षा क्लिनिक का लोगो। तो ये बहुत कंफ्यूजन होता है, ये याद रखना कि एमसीक्यूज में आपको दे दिया जाता है सुरक्षा क्लिनिक का लोगो और आपको इंडियन रेड क्रॉस सोसाइटी भी ऑप्शन में दे दिया जाता है, तो आपने प्लस देखा आप ये लगा देते हो, नहीं, आपको याद रखना है ये सुरक्षा क्लिनिक है। कैसे याद करोगे तो ये देखो, ये बीच में जो डॉट है, क्लिनिक के दो डॉट दिख रहे हैं लाल लाल, तो ऐसे आप याद कर सकते हो सुरक्षा क्लिनिक का कि भाई बीच में अगर यहाँ पे डॉट दे देंगे तो वो सुरक्षा क्लिनिक हो जाएगा। ठीक, तो ये याद रखना, कंफ्यूजन इसमें होता है। उसके बाद अगर मैं बात करूं वाइवा की, तो वाइवा में भी आपसे सीधा बोल दिया जाता है कि भाई एटलीस्ट Voulantry Health Agencies के नाम तो गिना ही दो, तो आपको एटलीस्ट इनके नाम तो पता ही होने चाहिए। अगर मैं बात करूं एमसीक्यूज़ की, तो जितने भी अंडरलाइन पार्ट हमारे नोट्स और स्लाइड्स में हैं वो सभी अलग-अलग एग्जाम्स में पूछे गए एमसीक्यूज़ हैं। तो एक एमसीक्यू मेरे को यही मिला था कि भाई कौन-कौन सी Voulantry Health Agencies होती हैं, तो नाम में मेरे को एक फैमिली प्लानिंग वाला मिला था, एक चाइल्ड वेलफेयर वाला एमसीक्यूज़ में मिला था, उसके अलावा रॉकफेलर और फोर्ड फाउंडेशन भी उसमें थे। तो एक एमसीक्यूज़ तो मेरे को मिला था, तो ये आपको पता होना चाहिए। तो इतनी चीज़ें हैं जो आपको Voulantry Health Agencies के बारे में पता ही होनी चाहिए। Thank you.